वाहन चेकिंग के दुरान बदमासों से मुटबेड गेंगस्टर के वांचिक बदमास को लगी गोली एक पुलिस कर्मी भी गोली लगने से घायल जनपर संबल के असमोली थाना चेतर के सकतपुर गाउं के चुराहे पर वाहन चेकिंग के दुरान पुलिस और बदमासों के ब गायल हुआ है जबकि उसका दूसरा साथी रिसाल पुत्र लड़न निवासी मंसूर पुर माफी मौके से परार हो गया मुडवेड के बाद घटने सल पर पहुंचे अपर पुलिस अधिक्षक ने घायल बदमाच से पूच्ताच की तो जानकारी हुई कि गिरफतार किया बदम गेंग्स्टर एक का बांचीत अपरादी है वेड़ हुए सर क्या मामना है यह आज मौली ठाना छेत्र में मौली चेकिंग कर रहे थे सकट पुर्थ राहे पर दो बदमाच जो है मतर साइकल से आते हुए संदिक दूरूब में दिखे इनको रोपने क्रियास किया गया थे प अब बाहन चेकिंग के दोरान एक सूसना मिली थे कि अपराधी कुछ अपराधी आ रहे हैं उसको फटेपूर शकतपूर रोड़ पर दोड़ रोड़ पर दोड़ रहे हैं पर प्रियास किया गया असमोली थाना चेतर में उन्होंने पुलिस पर फायर किया और इसमें हमारा एक कॉंस्टेबल टेजेन गायल हुआ है और इसी काउंटर फाइरिंग में एक अपराधी समीम को गोली लगी है दोनों को हास्पिटल भेजा गया है जब इनके वारे में जानकारी की गई तो पता चला कि ये गैंगेश्टर एक्ट का वांचीत अफरादी थाना असमोली से था और ये छेतर में लगातार अफराद कर रहा था इसका एक साथ के अभी मोके से फरार है जिसके लिए भी काम्बिंग जारी है चेतर में कॉंबिंग की जा रही है और मोटर साइकिल और तमंचे बरामद हुए है को खा कार्तूस बरामद हुआ है इसके आधार पर मुकतमा लिखके विदिक कारवाई की जा रही है